दिख रहे हैं प्रदेश का सबसे भरोसे मन चैनल इंडिया न्यूस राजिस्तान और मैं हूँ आपके साथ शुभिंदु सिंग आपका स्वागत है हमारे खास कारिक्टरम बोलियो राजिस्तान में आज हम बात करेंगे प्रदेश में बढ़ते अपराधों को लेकर प्रदेश में अपराधों का ग्राफ बढ़ता चला जा रहा है ताजा मामला कोटा से सामने आया जहां अपराधियों ने ये वक पर चाकू से ताबरतुल हम लेकर उसको खायल कर दिया और ऐसे ही कई मामले सामने आते रहते हैं जिन में तमाम सवाल सामने आते हैं कि प्रदेश में बढ़ते अब राधों को कैसे रोका जाए अप रादियों में अब पुलिस का खौफ क्या खत्म हो रहा है और इनी तमाम सवालों के साथ आज बुल्यो राजिस्तान की टीम ने प्रदेश के अलग अलग अलाकों में लोगों से बात की है उनकी रायजानी है तो चलिए अब आपको ज़रा आगे बताते हैं सबसे पहले आपको रासानी जैपुर लिए चलते हैं जहांपर अमारे समाधा था बसंद पांटे ने लोगों से बात की है उनकी रायजानी है लोगों ने क्या का है इस रिपोर्ट के जरी आप देखे परदेश में अपरादों का गिराफ लगातार बढ़ता ही जा रहा है अपरादियों में पुलिस का भी खौफ नहीं रहा है और कहीं न कहीं जिस तरह के मामले लिकलकर साबने आ रहे हैं कहीं अपरादियों के साथ पुलिस ही लिप्त होती है इसके बाद अपरादों को मिली भगत होती है बदमाश मतलब लगब लगब हर बदमाश से थाना मैनेज ही होता है आज थाना शेत्र में कोई भी वियापार करता है चाहिए वो और चराब करें यह सब अधिकारी थाने वालों को पहुंचाते हैं क्योंकि बिना इनकी मिली भगत के जब तक यह सिस्टम को मैनेज नहीं करेंगे अपरादी काम नहीं कर सकता थाने चेतर में आए दिन ACB की तरफ से कारवाई होती है रोजाना मगबार पड़ते हैं न्यूज पे देखते हैं कई बड़े-बड़े बेक ओफ अपरादों को अंजाम देता है क्या महें कारान होता है और किस तरह अपरादों को पर लगाम लगाई जा सकती है देखिए अपरादी कर रहे हैं इसका फूरा का अगर आपने देखें पैसे पहुचाया जाते हैं खूब जाकर रिश्वत दी जाती हैं तो तोड़े अपराद काम हो सकते हैं अपरादियों को फोड़ी सकती बरकनी चीए अपराद होने के बाद पुलिस मॉनिटरिंग की बात कहती है लेकिन अपराद से पहले मॉनिटरिंग की जाये तो निसीत तोर पर अपराद पर लगाम लाएगा जा सकता है क्या लगता है क्या परसासन क Virts बीफियों को मॉनिटरिंग करने जरूरात है या ऐसी अपरादियों कुछ संकस्ट कदम उठाइं चाहिए और इसके लिए आपरादियों की मोनेटरिंग बहुत जरूरी है अगर पुलीस बिल्कुल सक्त हो तो बदमाशी नहीं सकती शेतर के अंदर इसके लिए हर गली मोले चोराय पर सी सी टीवी कैमरे जोना चीए इसके लिए कंट्रोल रूम स्थापित होना चीए जिस से इसका मतलब जो ग्राफ है इसमें सुधार आए मतलब कंट्रोल हो सकती है स्थिति बिल्कुल देखिए सीसी टीवी पर पहनी नजर हो सांतिसाद मॉनिटरिंग की जाए तो अपरादों पर लगाम लग सकती है क्या लगता है क्या पुलिस को फिल्ड में उतर कर मॉनिटरिंग क पुलिस प्रशाशन को गस्त बढ़ानी की जरुरत है अभी देखा जाता है तो दीवाली पे सुरक्ष व्यवस्ता फिर भी टाइट थी लेकिन जैसे यह सीजन चल जाएगा उसके बाद में पुलिस फिर से सुस्त हो जाती है जैपूर पुलिस को इसके लिए थोड़ी जरुवत है कि वह नाइट गश्त थोड़ी और चोकस रहे जिससे अपराधियों पर अंकुष लग सके अगर प्रशासन द्वारा लगातार मॉनिटरिंग की कि अब प्रदेश में पराधों को कैसे रुखे अपराधियों में अब पुलिस का खौफ क्यू नहीं है इनी सवालों को लेकर अजमेर से अमारे समधाता ने लोगों से बात की और उनकी राय जानी है एक रिपोर्ट आप देखें यह पूरे परदेश भर के अंदर अपरादों का जो सिलसला बादास्तूर जारी है अभी तेहवारों का सीजन है इसके बावजूत भी मतलब अपरादों कोई लगाम नहीं है लोगों का जो खौफ है अपरादियों को लेकर के बहुत जादा पनपता चला जा रहा है बस क्या देखा जा रहा है कि आए दिन बादमाशों को हांसले बुलंद होते जा रहें किसी तरीके से रोग लगए जाती आती है उनके साथ में किसी प्रकार की घटना दूर गटना ना हो अब देखा जाया था कि अजमेर के अंदर का आफी तरेके से बदमाश लोगों ने बस इस्टेशन के अंदर उत्पात भी मचाया था और अभी जिसे बस वें सारी फुल जारी कर रही है उसमें धका मुकीवी चेनिस के मामले सामने आ रहे हैं उन चीजों को देखते वे प्रशासन से एक अनुरोध होता है कि वो किसी भी प्रकार से इस खौफ प्रदा हो आपकी कहरा है इस बारे में सब मेरे बिलकुल आपकी बास से से मत हूं क्योंकि बटेंड का हाला आज देखा कि तेमार का मामला था तेमार होने के बार सब अपने अपने घर जा रहे थे लेकिन आज यहां पर बहुत कम इंतिजाम है जिसके कारान एक बस म फाइदा के इस घटना को अंजाम देते हैं बेकुछ सभी बात है कि जादा जब भीड हो जाती तो चोरों को और अपरादी तत्वों को उनके काम करने में बड़ी आसान हो जाती है परशासन को इस और भी धिहान देने ही चाहिए आपकी क्या रहा है इस बारे मेरा प्रशा और रास्तान सरकार से भी मेरा कनुरोद है कि जितने भी बश्चेंड है वहां पर सुरक्षा की दिरश्टी से सभी जगे CCTV ड़काई जाए जिससे इन अपरादियों पर लगाम लगाई जा सके है यह बही एक सही बात ही कि अपरादियों पर लगाम के लिए CCTV के भी होना वहीं बिकरनेर से हमारे समधाता भवानी जोशी ने लोगों से सी मुद्धे पर राजवानी हैं, लोगों ने क्या का है, जरा कि आप देखे. बिल्कुल अपरादियों में होस्ते बुलंद है, आपने देखा होगा कि बोड़े दिन पहले ही कोटा के अंदर गुमानपुरा थाना था, उसके पास जो फर सब्जी का जो विक्रेता था, उसके ओपर खुलियां फाइरिंग की गई थी और वो CCTV कैमरे में कैद भी हुए थे, आपने सैटीवी में और सब्जे के देखा भी था, यहां पर हनमानगड के अंदर दलीत के साथ उनकी हत्या कर दी गई थी, बहुत सारे लोगों ने मिलकर, तो दलीत महिलाओं पर तो अत्याचार होई रहे हैं, उसके अलावा अपरादी जैसा कि अभी आपने बताया भी थ आते हैं, तो उनके आसपास या उनके जो गुर्गे हैं, वो पुलीस पर भी हमला करने से नहीं चुकते, और आपने अभी देखा होगा कि जो रीड की प्रिक्षा के अंदर इतनी बड़ी धांदली हुई, उसके अंदर भी राजनेताओं का इतना बड़ा परवाव था, कि इनको गिरवदार करने गए, तो उनको सोजी की टीम को बेजना पड़ा है, क्योंकि पुलीस वालों पर इतना दबाव है राजे सरकार का, कि वो अपरादियों को गिरवदार करने भी नहीं जा सकती, क्योंकि उनने पता है कि जैसे हम गिरवदार करेंगे, उपर से नेताओ का फोन आएगा और उन्हें छोड़ना पड़ेगा, तो एसोजी की टीम और जब के अंदर सरकार इन सब का हच्टेव होता है, तब जाके यह हो रहा है, क्योंकि आपने रीट के अंदर देखा ही है, क्योंकि वो खुद डोटासरा के साथ खड़ा है, जो अपरादी है, जिस छूट स्कीम रहती है, उसी तरह अपरादियों के लिए इस सरकार में स्कीम है, और पूरी छूट दे रखिया है, कि यह सरकार जब तक रहेगी, अपरादियों के लिए स्कीम है, कि आप जितना आराजक माव़ फेलाएं, उनके हाथ बने हुए निया, बने हुए तो है जो परसासनिक अधिकार है, परसासन पहले भी यही था, आगे भी यही रहेगा, शिर्फ जो सरकार की इच्छा सकती और जो नीती नियम है, उनके सही नहीं होने के कांट जो अच्छे अधिकारी भी हैं, अच्छे अधिकारियों को वैसा महोल नहीं मिल रहा है कि वो परसासन को सुदार सके और दूसरा सरकार की तरफ से कोई ऐसे नीती नियम और उनकी इच्छा सकती नहीं है और दूसरी बार सरकार खुद में ही उल्ची विया इसलिए खनन रीट पुलीस मैकमे की और विबिंतरे की जो अराजक महोल और इतने अपराद बढ़ने हैं वो सिर्फ इनकी र नहीं पुलीस में तरह सपिया रहे हं और करनूल कुर नहीं है फिसनिती बाहने से कोल दोने नहीं है पुरा से भैया तरह है जिसके गार्ण के कॉस्यमें कोई निको सही मिल रही है सरकार को निंस्ची तोत पर शोजने शाए कि जैंगे कारण क्या है कि आपके चैनल के माध्यम सब्सक्राइब को दिपावने की हाथ इक शुद काम नहीं और जो राजनितिक और मर्सास्थिक है इन दोनों को अलग रहना से तो उनको अपने काम करना सी है किसी के दवाब में आकर कुई काम ना करें कि बिकाने लोगों को मानना है कि रादनिति अश्चेफ के कार्ण जो है आपराद बड़े है और रादनिति ज्सप्राण और पोस्टंग हो या किसी तमार से हो तो रादनिति लोगों का दबाब करने के लिए ब लगा मिओ में वहीं हन्वानगर से इंडिया नियूज समधाता कुलदीब शर्मा ने लोगों से बाच्वीत की है आपको भी सुनाते हैं बाच्वीत इंडिया नियूज राजस्तान का खास कारिकरम बोलियो राजस्तान जो समधार से लेकर सनीवार तक परसारीत किया जाता है जिसमें जन हित के मुद्धे उठाए जाते हैं आज का मुद्धा था राजस्तान परदेश में बढ़ रहे अपराद को लेकर चलिए पहले हम इनसे हैं पराद को लेकर इनका क्या कुछ Toby बच्चों पर उड़तों पर अपराद बढ़ती जा रहे हैं उन पर कुछ लगाँ जाहिये सरकार को और इसके पारे में कुछ जल्दी गरना चाहिए मैं बढ़ते हुए राजस्तान में बढ़ते हुए परादों के लिए कहना चाहूंगा भी माननी हैं कि लोग जी हमारे मुख्य मंतरी साहब ऐसे तो बहुत बढ़ी अकारे करें राजस्तान के लिए जन कल्यान कारी बहुत योजनाई उन्होंने लगू की हैं लेकिन जो बढ़ते हुए पराद हैं अब फिलाल जो उनके पास में डिपार्टमेंट है जो ग्रह बिवाग है उनके पास में खुद के पास में जिससे के वो उस पे पूरी मौनेटरिंग नहीं हो पाती है क्योंकि उनके पास में और भी बहुत ज़्यादा मैक में हैं लोग लाएंबाएं देखते हैं तो हमारे आस पास में अपराद जो है नब बहुत ज्यादा गटित हो रहे हैं जो अपराद कम education से यह जो भी समाज के अंदर कुरितियां हैं नशे की परिवर्टियां और परिवर्टियां उनकी वज़ए से बहुत ज्यादा हो रहे हैं तो हम ये सरकार से दर्खवास्त करते हैं कि इन पे जितना भी हो सके सरकार को पाबंदियां लगा के एक्टिवनेस अधिकारियों में लाके जाए से जादा इस पे पाबंदियां लगाई जानी चाहिए नहीं तो ये बढ़ता हुगा जो अपराद है ये समाज के लिए बहुत ही गा है फ्रादाओं को बंकुछ लगाया जाए इन पर इनको बंद किया जाए प्रादों को ज्यादा से ज़्यान दिया जाए इस तरफ यह नहीं होना चाहिए राष्तान में सरकार से हमने इन से जाना इन्होंने साफ तोर पर कहा है कि गहलोच सरकार को इस और कदम उठाना चाहिए और गहलोच सरकार की परसंसा भी इन्होंने की है भी वो अच्छे परसासक है लेकिन इसी के साथ उन्होंने ये भी कहा है भी गहलोच सरकार को अपने अधिकारी है जो जो लेवल है जिन पर ये जिम्यदारी है भी अपराद को कम किया जाए उन्हें थोड़ा सा कड़ाई से पालन करवाई जाए ताकि अपराद में राजस्थान जो है जिस परकार से अपराद में आगे जा रहा है उसे वापिस पटरी पे लाया जा सकता है अन्मानगर से मेरे सयोगी राकेश चिंपा के साथ कुलदीव शर्मा इंडिया न्यूच बढ़ते अपरादों को लेकर के हमारे समधा ताने भीलवाडा में भी जाकर के किस प्रकार पुलीस का अपरादियों में खौप कम हो रहा है और अपरादी बे लगाम होते जा रहे हैं आईए हम जानता जिल्वाडा जिला जो राजस्थान का सबसे सांति प्रिये जिला कहलाता था लेकिन पिछले काफी समय से यहां पर जिस्तरे की अपरादिक गटनाय हो रही है मैं सोचता हूँ यह भीलवाडा जिले के लिए और राजस्थान की सरकार के लिए बहुती दुरभाग्य पूर्ण है पिछले दिनों यहां पर अफीम तश्करों के हाथों तीन पुलिस कर्म सहीद हो गए है आए दिन बजरी माफिया द्वारा प्रसासनिक अधिकारियों के साथ मारपीट की जारी है दुरगटनाय की जारी है दिपावली पर अभी जो गटना हुई है वो सब को चोकाने वाली है एक सामानी सी बात फटा के छोड़ने को लेकर जिस तरह से एक सित्तर वर्स के बुजुर्ग पर चाकों से हमला किया गया एक सामानी गटना नहीं है इसी के साथ मैं अब बात क्या करें पिछले 20 दिन से फिलवडा जिले का एस भी नहीं है छोटी मोटी गटना के लिए आई जी को यहां आना पड़ रहा है यह सरकार कितनी बेबस है सरकार मुझ और प्रसासन के अधिकारी नत्मस तक है आज अपराधियों में जो खौप होना चाहिए जो डर होना चाहिए और जंता में जो विश्वास होना चाहिए आज उसका अभाव हो गया है और आए दिन जो बढ़ रही गटनाएं यह मैसेज दे रही है कि अब सरकार नहीं है अब और अपराधी गटनाएं कम हो इसके लिए कोई दमदार कोई अच्छा पुलिस का अधिकारी तुर्णत नुक्त हो तो यहां अपराधी गटनाओं में काबू पाया जा सकता है अपराधी बेलगा महोरे आए दिन बजरी की जैसे गटनाओं है बजरी मापिया है तसकर है यह बोलबला है पुलीस का खोब दिखाई ज़रा है पुलीस अभी जब से अभी एस्पी साब यहां से नहीं है तब से पुलीस कहीं नजरा आती नहीं है और जितने भी जो अभी आरा तो उनके साथ एक्सिडेंट की गटनाओं घटरी है तो हमारा मानना है कि अभी जो प्रसासन का जो है ने वो डंडा कम है और कटनाओं बढ़ रही है एक पुलीस का स्लोगन होता है आम जन्मी इस्वास और अपराधियों में डर लेकिन यह आजकल होता दिखाई के है आम जन्में विस्वास ओर अपरादयों में डर अभी इसका ठीक उल्टा हो रहा है अपराध्यों में अब बेखोब होकर वह अफराद कर रहे हैं और आम जन्ता बहे से ग्रस्थ होकर जीन्नें को मझबूर हो रही है है कि गन्यवाद हması क्या मांते हैं अपरादी यह राजस्तान में जंगल राज हो गया है गैलोश सरकार कानून यविश्टा को लेकर बिल्कुल नकारा और निकमी सरकार हो चुकी है अपरादी आए दिन घर में जाके बुजुर आदमी के उपर सित्र साल के बुजुर आदमी के उपर हमला किया उन्होंने ये इससे ज़्यादा और सरमनाग बाद क्या होगी आए दिन बजरी मापियां को अभी देखने के मलता है अपीम जो तसक्री होती है इसमें भी कही बार आज से होच चुके हैं क्या करें बिलकुल ये आए दिन अफ तसक्रों के पीचा करते हुए पुलिस कर्मी सहीद हो गए तो ये राजस्तान सरकार की नकारा और निकमी सरकार है कि बिल्कुल तो यह पिलोड़ा के लोग जिन्हों ने बताए कि पुलिस के अंदर जो एक टेर्र होना चीए जो खोब होना चीए अपरादी में वह है को बता है अपरादी में ओक है दिखाइन दे रहा है इंडियान उत के लिए मैं बिलोड़ा से प्रलात तेली है